Hello dear student, आप सभी का हमारे YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आपको पता है Odisha SSB का आपका exam एकदम पास आ चुका है। तो मैं यही आपसे कहूँगा कि जितना ज़्यादा हो सके अब आप क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग करने पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस देखिए हम यूट्यूब पे भी करा रहे हैं, हमारे पास mock test भी है। अगर आप लास्ट टाइम पे mock test ज्वाइन करके उसे एक्सेस करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कॉल करके आ, या मैसेज करके आप पता कर सकते हैं, ठीक है। ये नंबर है। आ, इस mock test में हंड्रेड लोग इनरोल हो चुके हैं अभी। तो चलो ये सब तो होते रहे, पता ही है आप सबको। चलो हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं फटाफट। तो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है आपका, थोड़ा सा और थीन कर लेता हूँ ताकि मेरे को लिखने में आसानी रहे। तो एक इन्फ्लोरेसेंस है having flattened axis, flattened axis ऐसे टाइप का है, ठीक है। ये है करा है sessile flower and whorl of involucre. ये देखो इन्वॉल्यूकर हो गया, यहाँ पे सेसाइल फ्लावर ऐसे ऐसे लगे होते हैं। तो ये क्या है पता है, ये आपका कैपिटुलर इन्फ्लोरेसेंस होता है। अम्बेल में क्या होता है, अम्बेल में हमने आपको बताया था एक कॉमन पॉइंट होता है जिससे सारे फ्लावर निकलते हैं और एक कॉमन पॉइंट पे पहुँचते हैं। जैसे धनिया हो गया, अम्बेलीफेरी में ऐसे होता है। आपका कोरिम में, कोरिम में हमने बताया था सारे फ्लावर जो होते हैं उनका ओरिजिनेशन अलग-अलग पॉइंट से हो सकता है, लेकिन वो एक सेम लेंथ पे पहुँचते हैं। जैसे गोभी ये सब देखे हो आप ना, रेसिम तो जानते हो, रेसिम ऐसा होता है, ठीक है, इधर इधर ऐसे लगा होता है एक्रोपिटल मैनर में। लॉजिस्टिक ग्रोथ, जब आप पॉपुलेशन इकोलॉजी पढ़ते हो तो वहां पे आप दो तरह के ग्रोथ देखते हो। एक होता है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, जहाँ पे रिसोर्स बहुत ज्यादा रहता है अनलिमिटेड, तो वहां पे कैसा कर्व मिलता है, जे शेप्ड कर्व मिलता है। लेकिन आ, वहां पे क्या होता है, जब कैरिंग कैपेसिटी की बात करते हैं, देखो इन्वायरमेंट में ऐसा कोई नहीं है जो अनलिमिटेड है, सब कुछ का एक सिग्निफिकेंट अमाउंट प्रेजेंट है। तो नॉर्मली जो पॉपुलेशन ग्रो करती हैं तो वो आपका सिग्मॉइड ग्रोथ, पहले ऐसे ग्रो करती हैं फिर ऐसे करके ऐसे हो जाती हैं, तो ग्रो करके भाई ऐसे समझो ना, ठीक है, ऐसे ऐसे ग्रो करती हैं, रुक जाती हैं, सिग्मॉइड ग्रोथ समझ लो, सही से कर्व नहीं बना पा रहा हूँ, तो ये सिग्मॉइड करवाता है लॉजिस्टिक में, यहाँ पे कैरिंग कैपेसिटी की बात हो जाती है। चलो अगला क्वेश्चन आ गया, phenotypic variation form in a population due to the change in environment. ऐसा समझो एक पेरेंट्स थे, ठीक है, एक एक पेरेंट्स इनके क्या हुए, दो बच्चे हुए, दोनों क्या है, व्हाइट व्हाइट है, गोरे गोरे हैं, लेकिन एक को आपने भेज दिया कहाँ पे, एक को भेज दिया ऑस्ट्रेलिया में और एक को भेज दिया अंडमान में। अब क्या फर्क पड़ेगा पता है, फर्क यही पड़ेगा, इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट चेंज होने की वजह से आ, क्या होगा कि ऑस्ट्रेलिया वाला गोरा हो जाएगा और अंडमान वाला जो रहेगा काला हो जाएगा। <laughs> तो फिनोटिपिक वेरिएशन आ गया ना, तो इसे इकोफिन बोलते हैं। इको टाइप क्या होता है, जिसका जेनेटिक मेकअप से जेनेटिक मेकअप सेम होता है वो होता है इको टाइप। मतलब जेनेटिक मेकअप सेम होता है दोनों में, लेकिन यहाँ पे देखो ये क्या होगा, बस फिनोटिपिकली अडॉप्ट करेगा, लेकिन इको टाइप रहेगा, इको टाइप को अलग अलग करोगे तो वो अब किसी पार्टिकुलर जीन को ज्यादा एक्सप्रेस करने लगेगा। वैसे स्कियोफाइट एंड हेलियोफाइट क्या होते हैं, देखो वो प्लांट जो शेड में ग्रो करके शेड लविंग प्लांट होते हैं वे स्कियोफाइट होते हैं, जो सन लविंग प्लांट होते हैं वो हेलियोफाइट होते हैं। Got it. चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम फिर।
ऐसा क्या काज था जो डायनासोर डिसअपियर हो गया? आपको पता था भैया जुरासिक पीरियड में मिसोजोइक के टाइम पे ये बहुत सारा डायनासोर थे, लेकिन पता है जुरासिक पे थे, फिर ट्रियासिक में धीरे धीरे खत्म होने लगे। पता है क्या रीजन था? तो वहां पे केटी बाउंड्री का कॉन्सेप्ट आता है, मतलब क्रिटेशियस और ट्रियासिक बाउंड्री होता है, जैसे कैसे क्रिटेशियस होगा। तो यही इस समय क्या हुआ कि इस समय कुछ साइंटिस्ट बताते कि भैया क्या हुआ, मेट्रोराइट बहुत बड़े बड़े गिर गए धरती पे, जिससे कि डायनासोर मर गए। कुछ लोग कहते थे, कुछ साइंटिस्ट कि भैया एंजियोस्पर्म का ओरिजिन हो चुका था तो कुछ जहरीले एंजियोस्पर्म बने जिसको डायनासोर जो शाकाहारी वाले थे खा के मर गए। तो वो केटी बाउंड्री डिफाइन करता है डायनासोर के। देखो बायोडाइवर्सिटी एक्ट इन इंडिया, तो biodiversity act in India in parliament, तो संसद में बायोडाइवर्सिटी एक्ट कब पारित हुआ? वो 2002 में पारित हुआ था। तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Historical convention Rio de Janeiro for the sustainable development में जो हुआ था वो क्यों हुआ था? Rio de Janeiro biological diversity, तो ये आपका हुआ था अर्थ समिट उन्नीस सौ बानवे में। तो उन्नीस सौ बानवे में आप समझेंगे क्या हुआ था earth summit. Montreal protocol for the ozone layer को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब देखो क्या है, कोर जोन है, बफर जोन है, मैनिपुलेशन जोन है, तो ये किसमें पाया जाता है? तो आपको पता ही ये पाया जाता है बायोस्फीयर रिजर्व में। तो आप देखो मैनिपुलेशन जोन में जा सकते हो, बफर जोन तक जा सकते हो, लेकिन कोर जोन में आपका जाना मना होता है। तो ये होता है बायोस्फीयर रिजर्व में, ठीक है। नेशनल पार्क, सेंचुरी, ये सब क्या है, सब इन सिटू कंजर्वेशन के मेथड हैं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का यही मतलब था भैया कि आप ऐसे चीजों का कम से कम यूज करें जो हमारे ओजोन लेयर को डिप्लीट करे। ओजोन लेयर स्ट्रेटोस्फीयर में होता है जो कि, अ, सारे, अ, ऐसे करके पराबैंगनी, यूवी रेज, ये सबको बचाता है धरती से, तो उसी को बचाने के लिए काम किया गया, ठीक है। आगे चलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। देखो बायोमैग्निफिकेशन क्या होता है ना, जो आपके, अ, पॉल्यूटेंट होते हैं, एक्चुअली बात करें तो पेस्टिसाइड हो गए, ठीक है। तो वो जैसे मान लो एक छोटी सी मछली के अंदर पेस्टिसाइड गया तो वहां पे इसका कंसंट्रेशन इतना था, फिर बड़ी मछली में गया तो कंसंट्रेशन इतना हो गया, फिर बड़ी मछली को किसी चील ने खा गया तो इतना हो गया। तो बायोमैग्निफिकेशन का मतलब होता है increasement of the concentration of the, uh, pollutant in, जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल बढ़ता है तो वो बायोमैग्निफिकेशन होता है। तो हाईएस्ट कहाँ पे होगा? वो टर्शियरी कंज्यूमर में होगा, जो बर्ड रहेगा। अब देखो बायोमैग्निफिकेशन, पेस्टिसाइड पोल्यूशन, अब क्या होगा, ये देखो जैसे सीगल होते हैं एक्चुअली में, सीगल ने मछली खाया बड़ी वाला, तो इसमें गया ये पेस्टिसाइड या कोई भी कंपाउंड जो कि उनमें कैल्शियम मेटाबॉलिज्म को इनहिबिट कर दिया, जिसके वजह से क्या हुआ, इस बर्ड का जो अंडा हुआ, अंडा, तो अंडे में क्या हुआ, स-, अंडा का कवर सही से मन-, नहीं भरा, तो बच्चा मैच्योर होने से पहले ही मर गया। तो इसी के पीछे एक स-, एक थे आपके इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंटलिस्ट, जो कि कौन थे, The silent spring Rachel Carson. तो रिचल कर्सन करके थे, उन्होंने एक नॉवेल लिखा जो कि था द साइलेंट स्प्रिंग। उन्होंने बताया था कि भैया ऐसे ही पेस्टिसाइड पोल्यूशन होता रहा, बायो मैग्निफिकेशन होता रहा, तो एक दिन ऐसा आएगा कि आपका बसंत ऋतु तो आएगा लेकिन चहचहाने के लिए बाग बगीचा में चिड़िया नहीं बचेंगी। तो यही चीज है। टैक्सॉन सबसे पहले किसने यूज किया था? टैक्सॉन टर्म मेयर ने दिया था। ये टैक्सोनॉमी, हाँ मेयर, मेयर ठीक है, टैक्सॉन टर्म मेयर ने किया था। डी कैंडोल टैक्सोनॉमी टर्म दिए थे। चलो आगे चलते हैं। लीनियस सिस्टम जो था, देखो लीनियस ने दिया था आर्टिफिशियल सिस्टम, आर्टिफिशियल दिया था और बायनोमियल नॉमेनक्लेचर भी दिया था। तो उन्होंने सिर्फ क्या देखा था, उन्होंने देखा था कि एंथर का मॉर्फोलॉजी, किसमें कितना नंबर एंथर है, किसी में मोनोएडल्फस, डाइएडल्फस, फिर यही सब। तो फ्लोरल कैरेक्टर को देखा था उन्होंने, किसको देखा था? फ्लोरल कैरेक्टर को। लीनियस पब्लिश कॉन्सेप्ट, तो लीनियस ने अपना कॉन्सेप्ट कहाँ पे पब्लिश किया था ये आपसे पूछा जा रहा है, तो आपको क्या बताएंगे? लीनियस ने अपना कॉन्सेप्ट किसमें पब्लिश किया था? तो लीनियस ने अपना सब कुछ पब्लिश किया था सिस्टेमा नेचुरी में। तो स्पीसीज प्लांटेरम भी उनका है, जेनेरा प्लांटेरम बेंथम हुकर का है। ये बताना है किसका बुक है, फिलोसॉफिका बोटेनिका किसने लिखा था। चलो आगे चलते हैं। In the history animal science person who for the first time recognise the importance of fossil. तो देखो ना, टैक्सोनॉमी में फॉसिल के इंपॉर्टेंस के बारे में किसने बताया सबसे पहले, वो थे जॉर्ज क्यूवियर, ठीक है। लियोनार्डो दा विंची नहीं थे, जॉर्ज क्यूवियर थे। डार्विन ने नेचुरल सिलेक्शन के बारे में बताया था, लैमार्क ने इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर कैरेक्टर के बारे में बताया था। कप्पा पार्टिकल किसका एग्जाम्पल नहीं है, क्या है? नहीं है। तो साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस का एग्जाम्पल है, ये नॉन मेंडेलियन का है, मेंडेलियन का नहीं है। मैटरनल इनहेरिटेंस का है। देखो कुछ जैसे कि मेंडेलियन इनहेरिटेंस क्या होता है, वो इनहेरिटेंस जो न्यूक्लियर जीन के द्वारा, न्यूक्लियस में जो जीन होता है उसके द्वारा कंट्रोल है, तो वो मेंडेलियन है, ठीक है। लेकिन आ, वो सारे कैरेक्टर जो साइटोप्लाज्मिक, जो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अंदर जीन है उसके द्वारा कंट्रोल होते हैं, तो वो होते हैं cytoplasmic non Mendelian non chromosomal. Coral, coral reef कैसे बनते हैं, तो इकोलॉजी में पढ़ते हो कोरल रीफ, ये अलग एक तरह का इकोसिस्टम होता है, प्रोडक्टिव इकोसिस्टम। तो सिलेंट्रेटा में एंथोजोआ के मेंबर होते हैं एक्चुअली हम बात करें तो, तो यही बनाते हैं coral reef. Father of plant tissue culture, father of plant tissue culture है हैबरलैंड। तो यहाँ पे टोटीपोटेंसी करके बताया था, मतलब टोटीपोटेंसी का मतलब क्या होता है, जब एक सिंगल सेल से पूरा प्लांट बॉडी बना दो तो वो टोटीपोटेंसी होता है। गुहा एंड माहेश्वरी ने क्या किया था, धतूरा एनोक्सिया के ऊपर काम किया और इन्होंने एंथर कल्चर, हैप्लॉइड कल्चर को करके दिखाया। इन्होंने एक बुक भी लिखा था, an introduction to the embryology. Smith and Nathans इन्होंने रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के ऊपर काम किया था, डिस्कवर किया था, 1978 में नोबेल प्राइज भी मिला था। बॉलीवर एंड रोड्रिगोज ने सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए के बारे में बताया था, साल्मोनेला टाइफीमेरियम और एस्केरिया कोलाई को लेके, ठीक है। तो ऐसे देखो, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो ना, आपको जो भी ऑप्शन है ना, एक क्वेश्चन सॉल्व करो और उसके सारे ऑप्शन का मतलब क्या है वो समझ जाओगे ना, तो आप कोई हरा नहीं सकता, आपको रोक नहीं सकता।
फर्स्ट बायोपेंटेड ऑर्गेनिज्म, तो अब देखो फर्स्ट बायोपेंटेड ऑर्गेनिज्म था सीडोमोनास पुटीडा। तो आनंद मोहन चक्रवर्ती थे, आनंद मोहन चक्रवर्ती, ठीक है, आनंद मोहन चक्रवर्ती। तो इन्होंने इसको सुपर बग भी कहा। ये क्या करता था, जब समुद्र में बहुत बड़े-बड़े जहाज जाते हैं तो आयल लीक कर जाता है, तो आयल लीक होने की वजह से बहुत पॉल्यूशन होता था, तो उसी को ये सीडोमोनास पुटीडा खा के खत्म करते हैं ना। तो ये फर्स्ट बायोपेंटेड ऑर्गेनिज्म हो गया। बायोपेंटेड का मतलब समझते हो, जैसे कोई चीज आपने खोजा है, नया चीज कि हाँ हमने ये खोज लिया, तो उसको बताना पड़ता है कि ये हमारा है, ये हमने खोजा है, हमारे परमिशन के बिना आप यूज नहीं कर सकते हो, वो होता है पेटेंट करा लेना। अगर जैसे आपने एक चीज खोज के अपने नाम से बोल कर लिया कि ये हमारी डिस्कवरी है, अगर विशाल पटेल आते हैं ये चीज आपका चुरा के यूज करते हैं, तो ये होता है बायोपायरेसी, ठीक है, हम बायोपायरेसी कर रहे हैं आपका। तो देखो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियस एक पेरीट्राइकस बैक्टीरिया है जो कि plant genetic natural, natural plant genetic engineer इसे बोलते हैं। बैसिलस एंथ्रेसिस को एक बायो वेपन की तरह देखते हैं। रीसस मैंकी का यूज वही है, आर एच फैक्टर के बारे में यहाँ से पता चला था सब। अगला क्वेश्चन है which plant use for the production of hirudin. देखो पहले जमाने में क्या होता था ना कि हिरुडीन जो ब्लड को क्लॉट होने से बचाता है, ठीक है, ब्लड क्लॉटिंग एक्चुअली में कराता है हिरुडीन ना। तो ब्लड क्लॉट कराने के लिए पहले क्या होता था, बहुत सारा जोक पकड़ते थे, हिरुडीनिया पकड़ के उसको मारते थे, उसका खून निकालते थे, फिर हिरुडीन वहां से आइसोलेट करते थे। लेकिन जब बायोटेक्नोलॉजी आगे बढ़ गया तो अब क्या करते हैं भैया, हिरो-, जोक पकड़ते हैं हिरुडीनिया, तो हिरुडीनिया में जो हिरुडीन प्रोटीन बनाता है जीन, उस जीन को निकालते हैं, ब्रेस्का नेपस प्लांट में डाल देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, हमें ब्रेस्का नेपस से ही हिरुडीन मिल जा रहा है। कितना बढ़िया है ना। Which of the following vector can be used in both prokaryotic and eukaryotic organism. तो इसे शटल वेक्टर करते हैं भाई, क्या बोलते हैं, शटल वेक्टर। जैसे yeast artificial chromosome, bacterial artificial chromosome, PUC हो गया, पीयूसी सिक्स, ये सब। तो ये ऐसे वेक्टर हैं जो हम प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक दोनों में, क्योंकि इनके पास ओराई सीक्वेंस के साथ साथ ए आर एस सीक्वेंस भी होता है, ठीक है। ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन को हम प्रोकैरियोटिक में ओराई बोलते हैं, यूकैरियोटिक में क्या बोलते हैं, ए आर एस, ठीक है। चलो आगे चलते हैं फिर। During PCR the lowest temperature is required for, तो लोएस्ट टेम्परेचर आपको रिक्वायर्ड होगा किसके लिए, एक्सटेंशन के लिए। ये बात याद कर लेना, एक बार इसको कंफर्म कर लेना एक्सटेंशन होगा कि एनलिंग, क्योंकि डीनेचुरेशन तो 90 से ज्यादा पे होता है, मेरे हिसाब से एक्सटेंशन ज्यादा सही हो, ठीक है, एक बार कंफर्म कर लेना इसको। इल्यूशन क्या होता है, जब आप जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कराते हो तो आपका डीएनए का बांड ऐसे मूव करता है ना, छो-, सबसे आगे छोटा वाला होता है, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। तो आपको निकालना है इस वाले डीएनए को, ये आपका डिजायर डीएनए जिससे आप रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने वाले हो। तो इसको क्या करते हो, एक नाइफ की तरह एक होता है, यहाँ से जेल को ऐसे कट कराते हो, कट करके इस डीएनए को यहाँ से आइसोलेट कर लेते हो, तो वही होता है separating the restriction DNA fragment on agarose gel. तो यही cutting out of the separated one, यही होगा, and DNA agarose gel and extracting from the gel piece. ये सी वाला ज्यादा करेक्ट है ना, तो सी वाला होगा।
The most widely use bioweapon हमने बताया था बैसिलस एंथ्रेसिस है, इसके बारे में। इससे क्या निकलता है, देखो चीएन एटल थे तो उन्होंने पीसीआर के लिए उन्होंने क्या किया था, जो टैक पॉलीमरेज था यहाँ से आइसोलेट किया था, और पीसीआर के बारे में कैरी मुलिस ने बताया था। Which of the following peptide chain is removed during maturation of proinsulin into, into insulin? तो इंसुलिन जो होता है बीटा सेल ऑफ पैंक्रियाज से निकलता है, तो वो 51 अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है। तो वो जब बनता है ना तो वहां पे बीच में एक 33 अमीनो एसिड का सी चैन भी जुड़ा रहता है, तो वो एक्टिव नहीं रहता। तो सी चैन को हटा के ए और बी चैन को आपस में जोड़ देते हैं तो एक्टिव हो जाता है। एलाइसा एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे होता है जो एंटीबॉडी एंटीजन, अ, रिएक्शन पे इंटरेक्शन पे बेस्ड होता है। मतलब यही चीज है भैया, एक आप यहाँ पे एंजाइम डालोगे, यहाँ पे ऐसे एंजाइम जाएगा, अगर यहाँ पे एंटीजन प्रेजेंट रहा, अगर इससे बाइंड करेगा तो ये कलर कर देगा, तो ये एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन होता है। पॉलीएथिलीन ग्लाइकॉल पेग के बारे में बात करें, पेग हो गया, ठीक है, अ, या सोडियम नाइट्रेट हो गया, या हो गया सेंडाई वायरस हो गया, या हो गया आपका इलेक्ट्रिक शॉक हो गया। तो ये सब जो है ना ये प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन के लिए यूज किया जाता है। और प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन में क्या होता है, वहां पे कोई जीन आपको ट्रांसफर करने के लिए कोई वेक्टर की जरूरत नहीं होता है। पॉलीएथिलीन ग्लाइकॉल दे दोगे दो सेल को, वो आपस में उनका साइटोप्लाज्म फ्यूज हो जाएगा, न्यूक्लियस नहीं फ्यूज होगा, उसे हम साइब्रिड बोलते हैं। तो gene transfer without a vector के लिए आपको पॉलीथिलीन ग्लाइकॉल का यूज करोगे। रास सार्कोमा वायरस एक स्पेशल वायरस है जहां पे देखो आरएनए रहता है, फिर ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके डीएनए बनाता है, फिर ट्रांसक्रिप्शन करके आरएनए, फिर ट्रांसलेशन करके प्रोटीन। तो ये पाथवे फॉलो करता है, याद कर लेना। टोरोलॉप्सिस यूटिलाइजेस, ये समझ लो एक ईस्ट है जिससे हम खाने के लिए यूज करते हैं, तो थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स से याद कर लेना। सिनकोनिन एक ऐसा, अ, ये जानते हो क्या है वो, अ, क्या है आपका डाई यील्डिंग प्लांट है, तो इससे रेड डाई निकलता है जिसे हम सिल्क इंडस्ट्री में यूज करते हैं। कुछ देखो चीजें होती हैं जो आपको मेमोराइज करनी पड़ेगी और उसको मेमोराइज किए बिना आप नहीं रह सकते हो। बीटी कॉटन देखो हम बताए थे बैसिलस थुरिंजिएंसिस से निकाला जाता है, तो क्राई जीन होता है, इसको डालते हैं, क्राई फर्स्ट एसी एक्चुअली में डालते हैं। तो वो जाता क्या है, जो, अ, एल्कलाइन पीएच जो होता है इंसेक्ट का गट का ना, तो एल्कलाइन पीएच पाके ना वो वहां पे एक्टिव होता है और इंसेक्ट के गट में छेद कर देता है, जिससे इंसेक्ट बेचारा तड़प तड़प के मर जाता है। ये कौन सी थेरेपी दिया गया था 1990 में, जो 4 ईयर की लड़की थी, तो उसे एडीए जीन की डिफिशियंसी थी, एडिनोसिन डीएमिनेज जीन की डिफिशियंसी। तो उसको ना न- ऐसे आ, आ, जैसे हम लोग बैठ के अपने रूम में रहते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, तो उसको अगर इन्वायरमेंट में रखा जाए खुले में ना तो वो मर जाएगी बेचारी। तो एडीए की वजह से जो है तो उसको जीन थेरेपी दिया गया एडीए के लिए। S C I D disease हुआ था उसे, क्या हुआ था, एस सी आई डी बोलते हैं, सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डिफिशियंसी डिजीज। तो इस तरीके से देखो ना है बहुत सारी चीजें। बस हम यही कहेंगे कि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आप क्या होगे, अ, अच्छे से चीज़ों को समझ पाओगे। तो practice more and understand more. चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.